लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और रेल आइटिन को प्रेस करें लेटेस्ट प्रताप या गया क्या मामा जी मीटिंग हो गई कांगरेश विलीशन प्रताप जिस काम के लिए हम सिर्जुलेंड आय थे वह काम हो गया वेरी गुड मामा जी इस दो सो करोड के कांट्रेक के लिए मैं पिछले छे मेने से पीछे पड़ा था इसका एग्रिमेंट कब साइन करना है परसो मिनिस्टर आफ कॉमर्स के साथ तुमारी मीटिंग है तभी एग्रिमेंट साइन करना है यह खबर सुनके मां बहुत खुश हो है हलो मैं प्रताब बोल रहा हूं मैं राम सींग बोल रहा हूं सर राम से मां को फॉन देना क्यों कहा गई है सर कल डॉक्टर साब आए थे अस्पताल लेके गए अस्पताल क्यों कुछ बताया नहीं सर मामा जी मुझे आज हिंदुस्तान वापस जाना होगा क्यों क्या हुआ मां को हस्पताल ले गए पता नियुके तबियत लेकर प्रताब 200 क्रोड रुपे का कॉंट्रेक्ट उसके लिए मिनिस्टर को मिलना बहुत जरूरी मामा जी 200 क्रोड तो क्या मां से बढ़कर कोई काम मां प्रताब तुम्हें क्या बाँ तुम्हें अच्छा लेक्ष्पल प्रताब तुम्हें क्या वाँ मां अरे मुझे कुछ नहीं हुआ पगले मैं ठीक हो तो फिर यहां क्यों यहां बड़े-बड़े डॉक्टरों की कॉंफरेंस थी मैंने सोचा मॉका अच्छा है रानी मां को चक अप क मिस्टर प्रताब हमने आपकी मां की पूरी जांच कर ली है और आफ सोच के साथ कहना पड़ता है कि केस बहुत ही कॉम्लिकेटेट है उनके दिल की हालत बहुत नाजूख है इसके इलावा उन्हें डायबेटीज, स्पॉंडरलाइटीज और क्रॉनिक आर्थराइडीज भी मगर हमारी दवाएं उनकी तकलीफें कुछ काम कर सकती है दरसल वो सिरफ अपने आत्मबल पर जी रही है उन्हें देखकर यह कोई नहीं कह सकता कि वो इतनी बिमार है शीज वेरी ब्रेव लेडी जी डॉक्टर साब हमें करना क्या होगा कुछ नहीं हमारी राय यह है कि आप उन्हें जितना भी खुछ रख सके रखें जो भी खाना चाहें जो भी करना चाहें करें क्योंकि उनके पास वक्त बहुत कम है एक मामूली सा सद्मा भी उनके दिल की धर्कन बंद कर सकता है कि कि नाद रुक्रुक्रुटुक्रुक्रुट तुझा जाए क्या हूं मा माँआ मैं बहुत बिमार हूँ क्या बचने की कोई उमीद नहीं और इसके लिए जिम्मेदार तु है मैंने क्या किया मा शादी क्यों नहीं करता ओफ फो फिर शादी चलो मैं तुमें खुबा के लाता हूं मा क्या मा क्या हूँ मा तु तो कुछ बात ये नहीं कर रहे हैं मैंने तो कहां मैं तुछ से बात नहीं करोंगी जब तक तो शादी के लिए राजै नहीं हो जाता मैं दुस्से बात factor करूगल अब क्या करूं मा कोई लड़की पसंद दी कि क्या कहा है को कुछ लड़की करें किसी लड़की के साथ अरे नहीं मा, मा दरसल बात यह है कि जब पत्नी शादी करके घर पे आती है न, तो अपने पती की मा का दुख का कारण बन जाती है और मैं कोई ऐसा काम नहीं कर सकता जिसे तुम्हें कोई कश्ट हो वाह, कितना समझदर बेटा है मेरा, अपनी मा को जरा भी कश्ट नहीं देना जाता, लेकिन सारे सुखों से दूर रख रहा है वो कैसे? देख, हर मा का एक अर्मान होता है, उसका बेटा शादी करे, एक सुंदर सी बहु ले आए घर में रौनक हो, बहुत सारे बच्चे हो, उनके किलकारियों से सारा घर गूझ उठे रानी दीदी ठीक ही कह रही है, अब ये शादी नहीं करेगा तो फिर कब करेगा? सिली वाए, ठीक है मा, तो पर जो भी लड़की अच्छी लगे, जो तुम्हें कश्ट न दे, तुम्हारी सेवा करें, ऐसी लड़की ले आओ, मैं शादी कर लूँगा? मोहन, कुछ सुन्दर घरेलो लड़कियों की तस्विरे मंगाओ, मुझे प्रताप की शादी बहुत जल्दी करानी है, मोहन ने भी जुन-जुन के सब नमोने कर्ठे किये हैं, मतलब इतनी सारी लड़कियों के साथ शादी करनी पड़ेगी मुझे, उफ, सब बेकार है, और तुभी बिकार है, अब मैंने क्या किया है, मा, उब जैसा हो गया है, अभी तक अपने लिए एक लड़की नहीं धून सका तू, मा, बहुत का शाक तुम्हे ही है, अब तुम्ही बहुत धूंडो, मैं तो चला पेकार, मा, मैं जा रहा हूं, मा, मैं तुम्हें शाम को मिलता सब देखर है, सब देखर है, सब देखर है, अभी, अभी, यह लड़के तो बहुत कुपसूरत है, वा, टेलिविशन की एक नहीं गाई का फूजा, बोलो बोलो जी हुजूर, इसमें मेरा क्या पुसूर, बोलो बोलो, मेरी आप में सुरूर, देखो, देखो, मेरी बातों में गुरूर, सुचो, सुचो, यह तो है मुझे पता, दूख हवा है जरूरत है मुझे पता। दूख हवा है जरूरत है तो है मुझे पता। My God! अरे याल, जाल भड़की है? सब कहते हैं लड़की जवार हो गई हो ये तो, हो ये तो, हो ये तो सुन सुन के मैं परिशाल हो गई सब कहते हैं लड़की जवार हो गई कोई भेजे मुझे पूल लिखे चिठे या पेजूल कोई भूल मेरा दिल दुर कड़ने को भूए है जवानी है जवानी होना चाओ बजना होना चाएँ कोई भूल सारे दुनिया बड़े बेमार हो गई सब कहते हैं लड़की जवार हो गई सब कहते हैं लड़की जवार हो गई सब कहते हैं लड़की जवार हो गई हुए तो, हुए तो, हुए तो सुन सुन के मैं परिशार हो गई सब कहते हैं लड़की जवार हो गई है जवानी, है जवानी, है जवानी है जवानी, है जवानी, है जवानी प्रॉप्स. बाइटि सोच दिननाद, सब आएगे बाराद, जल्द से लूँ फेरे साथ जाओ सजड़ा के साथ जल्स बबू से कहूँ अपनी दिल की में बात मेरे तावा मुश्किल में एजाद हो गई सब कहते हैं लड़की जवाल हो गई सब कहते हैं लड़की जवाल हो गई सब कहते हैं लड़की जवाल हो गई हुए तो हुए तो हुए तो सुन सुन के में परिशार हो गई सब कहते हैं लड़की जवाल हो गई अरे पेप कहते हैं लड़की जवाल हो गई साम में बेख तेख ठीव देखना बंदकर सामें देखने लूँ मुआ नो कि अरे अरे मर गये कि अब्धि ठोख दिया ना तुने अरे जाली थोग दी अरे यह तो यह तो यह तो वह टीवी बाली लड़की है अंद्रेट परजेंट वह लड़की है देखकर नहीं चला सकते आपने हमारी गारी ठोख दी मैंने आप से कुछ पूछा और आप है कि आखे फार फार के देखे जा रहे हैं देखा जो हुसन यार को तबीयत मचल गई आखों का था कुसूर छुरी दिल पे चल गई वाँ वाँ वकील साहब आप तो शायर बन गए शुक्रिया अश्य मिस्टर आपने मेरी फ्रेंड की गारी का नुक्सान किया है और अपने गलती मानने की बज़ा है शेट जा रहे हैं जी मैडम इतनी हसीन गलती को हम सलाम करते हैं तो और चलिए इसे बात पर अपना दिलो दिमाब आपके नाम करते हैं शायरी से इनको इंप्रेस करना बेकर है आपको गारी का नुक्सान भरना ही पड़ेगा देखि Vallahi नुक्सान तो मैं भरी दंगा लेकिन मेरा जो नुक्सान हुआ है उसे कॉन भरेगा आपकी गाड़ी को क्या हुआ अच्छी खासी तो है मार तो इस गाड़ी को लगी है अरे यही तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है मैडम जो चोप उपर से दिखाई नहीं देती वह बहुत गहरी होती है हां फिर आप बटाईए कितना नुक्सान हुआ है मैं चेक काड़ लेता ह और को अपको आपका चेक वापस तो नहीं आ जाएगा देखिय। यह तो यह आलम है के एक बार दिल देदे देते हैं तो भी वापस नहीं यहात फिर चेक वापस कैसे आ सकता हैं podcasts कि आम बोली आपका नाम क्या है बेहेंजी इनजी कॉन बेहेंजी मतलब आप बेहेंजी और कॉन बहन जी? क्योंकि इन को तो मैं बहन जी बोल नहीं सकता न क्योंकि इनके साथ मेरा जन जनमांतर का दूसरा वाला रिष्टा है क्यों है न एक मिनिट आप मुझे इस से पहले कब मिले थे क्यों यही कुछ दस मिट पल दरसल मैंने आपको टीवी पर देखा था और बस देखता ही रह गया और देखते देखते पता नहीं कितनी सदियां बीद गई और ये तो लव एट फर्स साइट वाला मामला मालूम होता है मैं तो आपकी शकल भी नहीं देखना चाहती अरे मेरे और आपके विचार कितने मिलते जुलते हैं मैं तो खुद अपनी शकल देखना नहीं चाहता आहां देखने लायक शकल तो आपकी है भाई वाह अब तो सुबह शाम आप ही की शकल देखा करेंगे अरे पूजा ये तो को पूजा और हम तुम्हारे पुजारी हाँ ला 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 अरे दद्दू तुम ये ये जो बैटे सीथी बजा रहे हो मेरे सब पनों की रानी कब आयेगे तू कोई लड़की पसंद बसंद आगी क्या हरे यू अरे यू आपसुलिटी राइट दद्दू लेकिन आपको केसे बता चला। अरे मैं भी जब कॉलेज में था खुबसूरत लड़के देके स्थीटी बजाता था। अब भी? क्यों? मेरे पास दिल नहीं है क्या? अब ये बता? वो लड़की खुबसूरत है या नहीं? अरे खुबसूरत बला की खुबसूरत है दद्दू अरे तुम मुझे जरूर दिखा मुझे खूबसुला लड़के देखने का बहुत शौक है अरे क्या ददू अब कोछ तो अपनी उमर का लिहास करो अब तुम बुड़े हो गया समध्य की कोशिश करो बुड़े होगा तू तेरे बाप कबाप यह देख मसल देख अरे तुम दोनों के सिटी अब बजना लगे तूसे मेरे पास लाइए अब और फिर मैं शहाना यहाँ वहादूंगा outsider you are great your fantastic colour time commitment आजए आज्यास include you are अरे शोब का में देर नहीं दिर्णानाम चिं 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 gegen छोब चिं राक चात मेली में आर गू हल्व मेंसर how do you do पापा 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 यहाँ चिं ठी पापापा पापापा हलो तुम जी तुम्हें यहां आने की इजाज़त किस ने इजाज़त देदी है तो किसी और से इजाज़त लेने की क्या ज़रू होते हैं नहीं देखो तुम अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं लेकिन इसके लिए मुझे आपके सिर्फ तीन मिनट चाहिए बस क्या मतलब मतलब यह कि इन तीन मिनटों में मैं आपसे चंद सवाल पूछूंगा और उन सवालों के जवाब लेते ही सी इधा बैक टुदब पविलियन इंडियन क्रिकेट टीम की तरह पूछो क्या मैं अंधा हूं जी मैंने पूछा क्या मैं अंधा हूं ब्लाइंड नहीं क्या मैं बदसूरत हूं नहीं थैंक्यू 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 क्या मुझे कोड है क्या मैं रोगी हूं नहीं लगता तो नहीं है क्या आप किसी और को चाहती है नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है जब ऐसा कुछ भी नहीं है और मुझे में कोई खास खराबी भी नहीं है तो मेरी अर्जी पर ठंडे दिमाग से विचार करने में आपको क्या पती है यह रहा मेरा दिल, मेरा मतलब है मेरा बिल, मेरा मतलब है अर्जी यह तो कोरे कागस है यही तो कहने आया था कि जब तक इस कोरे कागस पर तुम अपनी हाँ की महर नहीं लगा देती तब तक ये दीवाना तुम्हारी घर के सामने कल सुबह 6 बजे से तुम्हारी हां का इंतजार करेगा और अगर कहीं तुम 6 बजे ना आपाई तो 7 बजे और 7 नहीं तो 8, 9, 10, 11, 12 कल परसू तरसू हर पल हर समय तुम मुझे अपने सामने काओ और मैं उस वक्त तक तुम्हारा इंतजार करूँगा जब तक तुम हां नहीं कह देती चाहें इंतजार करते करते मेरे प्रान ही क्यों ना चले जाए तो मैं चलू कल सुबह ठीक 6 बजे क्यान थ्यड़ पमषणार्स झाल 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 साफ जाहिर साफ जाहिर है दोनों तरफ से ये मुहाबत तो छुपती नहीं साफ जाहिर पहल प्जाश्य दो ये पश्वेश्य दिजार पहले नजरे नजरे पिली फिर मिले दिल अब हमारी मुलाकात है लोग बत नाम हम को न करने सोचने की यही बात है लोग कुछ भी कहें यह मुहाबत बात लोगों की सुनती नहीं फड़क पड़ता है क्या हासिना से यह नजर योही छुकती नहीं साफ जाहिर है दोनों तरफ से यह मुहाबत तो छुपती नहीं हम कहें ना कहें इस जवा से बत होटों पे रुकती नहीं फर्क पड़ता है क्या हासिना से यह नजर योही छुकती नहीं साफ जाहिर है दोनों तरफ से यह मुहाबत तो छुपती नहीं दिल है यह कोई मासम नहीं है एक दिन जो बदल जाएगा प्यार है कोई काटा नहीं है लग गया जो निकल जाएगा जब ता लग जाने जी से ना निकले यह मुहाबत निकलती नहीं फर्क पढ़ता है क्या हासे ना से यह नजल यों ही जुकती नहीं साफ जाहिर है दोनों तरफ से यह मुहाबत तो छुपती नहीं हम कहें ना कहें इस जुपा से बात होंटों पे रुकती नहीं फर्क पढ़ता है क्या हासे ना से यह नजल यों ही जुकती नहीं साफ जाहिर है दोनों तरफ से यह मुहाबत तो छुपती नहीं साफ जाहिर है दोनों तरफ से यह मुहाबत तो छुपती नहीं पूजा वह जैसा रूप वैसा है नाम दिदी अगर आप यह पेपर देख लेती तो छोड़ो पेपर पहले तुम यह देखो है ना खुबसूरत बहुत खुबसूरत है तुम सब काम छोड़कर पहले इसका पता लगाओ जी चाओ प्रेम मुझे कभी-कभी डर लगता है डर किस बात का डर पुजा तुम इतने अमीर हो और मैं घरीब तुम बड़ी-बड़ी गाडियों में घुमते हो और मैं कहीं तुम्हारे दादा जी पाप रे बाप सच तो यह है पुजा कि दद्दू से मुझे भी बहुत डर लगता है कहीं किसी वज़े से अगर एक बार ना बोल दिया उनसे हां कहलवा ना इंपॉसिल कोई करी नहीं सकता तुम्हें लगता है वो ना करेंगे देखो पता नहीं ना कर भी सकते तो फिर तुम क्या करोगे और इसमें करना क्या है अब देखो मैंने अपनी मर्जी से तुमसे प्यार किया है और सारी जिंदेगी तुम ही से प्यार करूंगा लेकिन फुझा शादी जो है वो तो तद्धू की मर्जी से ही करनी पड़ेगी क्या प्यार मुझे से और शादी किसी और से क्या करें देखो मजबूरी है तो क्या है कि दद्धू को मैं ना नहीं बोल सकता को दद्धू को नाле आरे तुम मेरे दादा जी को नहीं जानती बहुती सक्त आदमी है हाँ तो तुम भी सख्त बन जाओ सीधे जाकर बोल दो दादा जी मैं पुझा से प्यार करता हूं और उससे शादी करना चाहता हूं पस इतनी सी तो बात है're यह इतनी सी बात नहीं है भै और हम नहीं, अच्छा कर तूम मेरी जगा होलती तो जाकर दादा जी से बोल देती क्यूं? फॉरन जो डेती? हुआ, सोचलो. बोल देती? अफ्कोर्स, बोल देती तो फिर बोल देना मतलब? मतलब यही एक दादा जी ने खुद तुम्हें गर बुला आ है क्यों? अए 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 दादा जी देखे कौना है अए अए पूजा प्रणादा जी यह हो इना बात तुम तुम बिगने नी हो बेटी तुम तुम तु सौंधर का अवतार हो तुम्हें देखकर तुम मेरे कहने का मतलब पचास साल पहले तुम कहा थी तब मैं पैदा ही नहीं हुई थी अच्छा किया वरना उस वक्त मैं तुम्हें किरना पर लेता और ही रहा जाता यू अलगी बोई थांक यू भाई मच्छ दादाजी थांक यूर स्टाट अब तु शादाजी को बुला और उनसे बोल जल्दी से मुहरत निगाले मुझे शादी करनी है तादाजी शादी करनी नहीं करवानी है हाँ करवानी है कहिए क्यों याद कर रहे थे शास्तिय जी यह लगा इस लड़की से शादी करना चाहता है तरह देखे जोडी कैसे अरे बहुत अच्छी है आ तो फिर जल्दी से इनकी शादी का मुहरत निकाली है बेटी तुम्हार बाद जनम कुण्ड लिया है पता नहीं है की नहीं कोई बात नहीं मैं हाथ देखकर जनम पत्री बना दूंगा तेक है आप बनाई जनम पत्री और तुचल मेरे साथ अरे कहा दाजी अरे कोई ज़रो भी गाज है लेकिन तुचल आओ बेटी तुम जाओ उनसे काओ मैं मिलना चाहती हूं ठीक है किससे मिलना चाहती है मा इसके पिताजी से देख कितनी खुप्सूरत लड़की है तुम ही देखो बाद तुम्हारी पसंद भी मेरी पसंद है अ कि शादी से पहले सब यही कहते हैं शास्तर जी क्या बात है अब सर्कें विला रहे हैं यह शादी हो नहीं सकती पर क्यों नहीं हो सकती बस इतना ही समझ लीजिए कि यह कर्णिया अशुव है अशुव पर कैसे अशुव उसके हाथ से खून होगा यह क्या करें आप उसके पती की हत्या कर दी जाएगी वो विवा के पहले बर्ष में ही बिद्वा हो जाएगी क्या आप कहना चाहते हैं कि यह लड़की अपने पती की हत्या करेंगी बिल्कुल करेंगी आपने ठीक से देखा है ना एक बार नहीं कई बार देखा है नक्षत्र की भाषा कभी जूट नहीं होती आप इस शादी में हां मत कीजिए नमस्कार मैं कुडली वंडली कुछ नहीं मानता मैं सिर्फ इतना जानता हूं दादा जी कि अगर शासी जी की बात सुनकर मैंने पूजा से शादी नहीं की तो मैं जिन्दगी भर पच्ता हूंगा क्योंकि दादा जी मैं पूजा के बिना नहीं रह सकता अई रह सकता। बेटा, तू क्या समझता कि तुझे दुखी देखकर मेरा दिल नहीं रोएगा। बेटा, अगर पूजा से शादी करने के बाद शास्ती जी की बाद सच निकली, तो हमारा खांदान हमेरे से कले खाद्म हो जाएगा। दादा जी, खांदान तो तब खत्म होगा, अगर पूजा से मेरी शादी नहीं होई। बेटा, तू तू जानता है इस दुनिया में, तुझे ज़्यादा प्यार मेरे लिए कोई नहीं है। अगर मेरी आँकों के सामने तू, मैं तू सुगोज भी नहीं सकता। नहीं प्रेम, यह शादी में नहीं होने दूगा। तो फिर मेरी भी एक बात सुन लिजे दादा जी, अगर मेरी शादी होगी तो सिर्फ भूजा से होगी। चाहे कुछ भी हो जाए। नहीं नहीं प्रेम, नहीं। प्रेम। आओ बेटी। बेटी। वो दूर पहाड़ें से लेकर यह सारी जमीन और जहां पर तुम खड़े हो यह मेरा इलाका है। लेकिन पचास साल पहले जब महीं आया था मेरे पास कुछ नहीं था। मेरा हैने के लिए मकान तक नहीं था। कर बहुतatically जोकिछ गेर शास्त्रीजी से मेरे मुलाकाता ही हम आच लगा से भी बडी दोस्त रे उत्यज है। में अजय मुझे जह कूछ कहा हम वह करता कई। और बाभडव सलता जह कूछ मिली उन्हीं के बज़ से मिली। आज मैं जह कूछ हूँ… तुमसे कुछ थैंगी जी नहीं कि वज़ था मेरे बारे में तुमकुछ वो आप da Coin सराथ यह उनोने मुझे तुम्हारे बारे मeं बहुत बद्धाया जिसु की वज़े से मैं तुम्हें पोशे मेरे लाने पर मघबूर हो गया कि कहा है। यह पेटी, उन्होंने सर तम सुझ कुछ कहा है, शाय तुम सूने अबोनेबे, कि फिल खराब है। कि...... कि आपके शास्त्री जी ये कहना चाहते हैं कि मैं हत्यारिन हूँ अपने पती का खून करूंगी और एक साल के अंदर विध्वा हो जाओंगी यही मतलब है ना उनकी भविश्यवानी का आ रेटी दादा जी आग और पानी में दोस्ती हो सकती है सूरज पश्चिम से निकल सकता है हिमालाय परवत सूखे पत्तों की तरह उड़ सकता है लेकिन पूजा अपने पती की हत्या कभी नहीं करेगी वो जीवन में ऐसा कोई काम नहीं करेगी जिससे वो अपनी नजरों से गिर चाहे बेटी मैं चाहता हूँ कि तुम जो कह रही हो सच हो लेकिन डर लगता हूँ वी साल पहले की बात है जब शाती जी के मना करने के बावजू मैंने मेरे बेटे और बहु को बिजनिस के सिलसे में विलाद देगा को प्लेन ख्रैश हो गया और दोनों के मौत हो गई उसके लिए मैं आज तक अपने आपको दोशी ठहराता हूं और मने तैकर लिया कि साथ्ती जी के मज़ी के खलाब कभी कोई काम नी करूंगा उनने ने निका प्रेम को वकील बनाओ बहुत नाम कमाएगा इतनी दॉलत रह लेकिन आज वो सब कुछ जानते भी तुमसे शादी करना चाहता है और मैं यह खात्र मोलेना नहीं चाहता अब तुम इसके रक्षर कर सकती हो लेकिन मैं क्या कर सकती हो तुम शादी से इंकार कर सकती हो तादा जी मैं प्रेम के बिना पूजा अगर सचमुष तुम प्रेम स हो सकती है अगर यह बात सच हो गई तो तुम भी से खोदोगी और मैं भी उसे खोदूंगा उसे बचा लो बेटी मैं हाद जोड़कर तुमसे प्रेम की जिन्दिगे की भीख मांगता हूं यह भीख मुझे दे दो ठीक है वो जहां भी रहे सुखी रहे उनकी बहुत लंबी उम्रों मैं उनकी जिन्दगी से चली जाओगी पेटी मैं जानता मैं तुमें बहुत दुख दे रहा हूं लेकिन ये ये उक्कार मैं जिन्दगी पर नहीं भूलूँगा तुम बोलो मुझे क्या चाहती हो जो तुम चाहोगी मैं तुमें दूंगा बोलो जो मेरे सामने हाथ चोड़कर मेरा सुक, मेरा प्यान मेरा सब कुछ मांग चुका हो वो मुझे क्या देगा क्या देगा वो मुझे पेटी किस बात की सजा दे रहे हो मगवाद मेरी तरा क्या विगाडा है हलो जो पूजया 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 रहे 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 दो पेजिए प्आए प्रस यह भूए हृए प्रस केड़ी में अखूए पर क्सेटरव आहे भूंगर्ग चलो कि अधर दोल्ड हृए हृए है चलो कि रही ऑने का निची अधूर्व यह देपारिशा दोल पर आहे हैं अगर तुम चुप चाप मेरे साथ महीं चलोगी, चलो! चलो! यहलो! ने जोद्रो, कमान! सुनाने तुमने बाहर आओ! यह कौन सा तरीका है मुझे लाने का? मैं और क्या करता, फूजा? मैंने तुम्हें फोन किया, तुम फोन पर नहीं आई। तुमसे मिलने तुम्हारे आफिस गया, तुमने मिलने से इंकार कर दिया। तुमसे बात करने का कोई और तरीका नहीं था मेरे पास कि बोलो क्या बात करनी है कि तुम अच्छी तरह जानती हो मैं तुमसे क्या बात करना चाहता हूं तुमने तुमने मुझसे मिलना बंद क्यों कर दिया हां यह समझ लोगी कि दिल भर गया प्यार मर गया बखवास मत करो पूजा हमारा प्यार इतनी आसानी से मर नहीं सकता अरे साफ साफ क्यों नहीं कहती कि दादा जी ने शास्ति जी की भविश्यवानी तुम्हें सुना कर मुझसे ना मिलने को मजबूर किया है अगर उन्होंने कि मैं तुमसे शादी करके तुम्हारे सरवनाश का कारण बनों नॉंसेंस पूजा क्या कोई मान सकता कि तुम अपने पती का खून करोगी कोई माने या न माने तुम्हारे दादा जी मानते हैं उनके शास्त्री जी मानते हैं अरे लेकिन मैं ये सब कुछ नहीं मानता तो फिर मेरी भी एक बात सुनो मैंने अपनी जिन्दगी में पहला और आखरी प्यार किया है तो तुमसे और शादी करूंगा तो सिर्फ तुमसे ये मेरा फैसला है अरे जी ये क्या कर रहे हैं आप आपके पैर नहीं चूंगा तो किसके चूंगा हाथ कटने के बाद आपने मदद न की होती तो मैं और मेरी बेटी शायद भीख मांग रहे होती अब बैठिये जी काईए मेरे लिए क्या आग्या है आग्या नहीं आज मैं आपसे कुछ मांगना चाहती हूं आपके लिए कुछ भी कर सकता हूं रानिमा मैं अपने बेटे प्रताव के लिए आपकी बेटी पुझा का हाथ मांगती हूं क्या कह रही है रानिमा हम तो बहुत छोटे आदमी हैं ऐसे क्यों सुचते हैं दिंदेल जी दौलस से कोई इंसान चोटा या बड़ा नहीं हो जाता कहिए आप अपनी बेटी हमें देंगे हमारे लिए इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है इस गरीब की बेटी आपके घर की बहु बने हमें शादी बहुत जल्दी करवानी है उसको तो धर्दी पर स्वर्ग मिल रहा है मुझे कोई स्वर्ग नहीं चाहिए मैं अभी शादी नहीं करना चाहते बेटी तू क्या चाहती है यह मैं नहीं जानता मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि रानी मा की खुशी के लिए हमें कुछ भी करना है कि इतना देने वाली रानी माने अज पहली बार मुझे से कुछ मांगा है उन्हें ना मत कहना बेटी उन्हें ना मत कहना मैं तरहाद चोड़ता हूँ मैं तरहाद चोड़ता हूँ नमस्ते मैं पूजा हूँ जैसा सोचा था बिल्कुल वैसी हो आव बैठो राधा जा मिठाई लेकिया पूजा तुम्हारे आने से इस घर में बसंत आ जाएगा यह घर स्वर्प बन जाएगा इसका उल्टा भी हो सकता है ऐसा क्यों कहती हो तुम मैं नहीं कहती जोतिशी कहते हैं क्या कहते हैं जोतिशी वो कहते हैं कि मैं अशुब हूँ कलंकी नहीं हूँ जिस घर में जाओंगी उसका सर्वनाश हो जाएगा मैं खोन करूँगी शादी की एक साल के अंदर मेरे पती की हत्या होगी और मैं विद्वा हो जाओगी ये सब उटपटांग बातें तुम्हें किस जोतिशी ने बताए एक बहुत बड़े जोतिशी है कहते हैं उन्होंने आज तक जो कुछ कहा है सच निकला है उनका नाम क्या है अचारिय दिव्य दिश्टी शास्त्री आपने इस कन्या के बारे में कुछ भविश्वाने की थी जी मतलब आपने जो कुछ कहा वो सच है बिलकुल सच है पूजा की शकल देखकर आपको लगता है कि ये कोई अनूचित काम कर सकती है रानीमा जोती शकल नहीं कुंडली देखता है और ये भी बता सकता है कि कौन विद्वा हो जाएगी और कौन नहीं जी हाँ आपने जोतिशाचारिय श्री तोमनाजी का नाम सुना है वो मेरे गुरु थे बहुत बड़े जोतिशी थे वो उन्होंने एक राजकुमारी की विवाह के लिए सैंक्रो कुंडलियां देखकर एक सर्वशेष्ट वर ढूंडा था शुब मोहर्ट निकालकर पूरे विधी विधान के साथ उसका विवाह क्या था लेकिन विवाह के तीसरे साल में ही एक कार एक्सिडेंट में उसके पती की मृत्तु हो गई और राजकुमारी विद्वा हो गई वो राजकुमारी मैं हूँ और उस दिन से जोतिश शास्त्र से मेरा विश्वाह सुट गया एक बार भूल हो जाने का अर्थ ये तो नहीं कि जोतिश शास्त्र गलत है आप ये कैसे कह सकते हैं कि जो भूल एक बार होगी वो इस बार भी नहीं होगी जो गलती गुरु ने की वो शिश्य नहीं करेगा क्या भाग्यों के मानती ही नहीं मानती हूँ लेकिन भाग्यों को जब जोतिश बदल ही नहीं सकता भागवान ने जो चार दिन की जिंदेगे दे है, उसे खुश हो कर जीओ, पांच भी दिन मौत आएगी, यह सोच कर वो चार दिन बरबाद मात करो, मैं तुम्हें अपनी बहु बनाना चाहती हूँ, बोलो पूजा, तुम ना तो नहीं करोगी ना? रानी मा, मैं आपको ना नहीं कह सकती, लेकिन मैं नहीं चाहते कि मेरे इस घर में आने से किसी की आयो कम हो जाए। शास्त्र जी, अब आप जा सकते हैं। बोलो पूजा, क्या तुम मेरे बहु बनोगे? आपके विश्वास को इंकार करने की शक्ते हैं। पिर देर किस बात के हैं। शेह नहीं बजवाज है। तादाजी, औरे कहा हैं आप दादाजी। तादाजी, औरे कहा हैं आप दादाजी। मेरी महबुबाप, मेरी महबबद, मेरे साथ जनम-जनम का साथ निवाने की कस्म है खाने वाली। मेरी सब कुछ पूजा दादाजी। पूजा आज किसी और से शाधी कर रही है। नहीं बजाजा। आज किसी और से शाधी कर रही है दादाजी। पूजा किसी होर से, let's celebrate, let's celebrate पूजा, जी आज हमारी शादी की पहली रात है और मैं आप से कुछ मानना चाहता हूँ बोल ये, ना तुनहें कहेंगी कहीं मुझे वचन दीजे मेरे मा के चेहरे पर आप कभी दुख की छाय भी नहीं आने देंगी मैं उन्हें हमेशा मुस्कुराता देखना चाहता हूँ मुझे तबने पापा की याद भी नहीं मेरी मा, मेरे लिए पापा और ममी दोनों है मैंने जीवन में कभी किसी को प्यार किया है तो सिर्फ अपनी मा को वो बहुत बीमार है उनका दिल बहुत कमजोर है एक हलकी सी ठेज भी वो जेल नहीं पाएंगे ये शादी मैंने अपनी मा के खुशी के लिए की है और हमारा काम है कि उन्हें हमेशा हर हालत में खुश रखना यही आप से मेरी प्रात्ना है मैं उनकी खुशी के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ मुझे भी मुझे भी आप से कुछ कहना है हाँ हाँ बोलिये क्या कहना है शादी से पहले मैं किसी से प्यार करती थी मा को ये बात पता है नहीं बताएगा भी नहीं उन्हें बहुत दुख होगा उन्हें तो ये पता चलना चाहिए कि हम एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं बहुत सुखी है और जहां तक आपके किसी और से प्यार करने की बात है तो एक बात कहूँ मैं अपना पती होने का अधिकार आप पर कभी नहीं चताओंगा जिस मनमंदिर में किसी और की मूर्थी विराजमान है मैं वहां आने की कोशिप भी नहीं करूँगा सुनिए जरा मेरी तरफ देखिए मेरा प्यार मेरा कल था और आप मेरे आज है मेरे पती है और अब मेरे मनमंदिर में सिर्फ मेरे पती की मूर्थी विराजमान है अब वहां कोई और नहीं हो सकता रेम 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 रमेश माँ फ्रेंड अरे पीने दे यार थोड़ी और पीने दे तादा जी ये सब क्या हो रहा है? अगर ये इसी तरह से पीता रहा तो देख रहा हूँ बिटा मैंने सोचा था कि मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ उसकी भलाई के लिए कर रहा हूँ उसे मौत के मुसे बचाने के लिए लेकिन देख रहा हूँ कि मैंने ही मौत के मुमें ठेकेल दिया है वो जीना ही नहीं चाहता है समझ मैंने तक क्या करूं कैसे बचा हूँ उसे? दादा जी एक बात कहूं इसे सिर्फ पूजा ही बचा सकती है पूजा? पूजा? Are you ready? कैसी लग रही हूँ मैं? बहुत खूबसूरत लग रही हूँ लेकिन यह तुम्हारे होटों पे क्या है क्या है? परमाश यह ख़राब कर दिया ने मेक अप तुमने अरे यह यह तुम्हारे आखों में क्या है? नहीं पास मत आना तूँ अच्छा आउट ऑप परमाश हलो हलो पूजा मैं रमेश बोल रहा हूँ रमेश? हां रमेश बोलो क्या बात है? प्रेम दिन रात शराब के नशे में डूबा रहता है हर बोतल उसे मौत की तरफ ले जा रही है वो तुम्हें भूल नहीं पा रहा है तो तो इसमें मैं क्या कर सकती हूँ? पूजा, मैं तुमसे माफी माँगना चाहता हूँ माफी? किस बात की माफी? दरसल मैंने तुम्हें रमेश को फोन पे बात करते हुए सुन लिया था मैं चाहता हूँ कि तुम प्रेम से मिलो, उससे समझा वो तुम्हारा कल है और मैं तुम्हारा आज हर आज पर कल का कुछ उधार रहता है तुम कहना क्या चाहते हो? मैं चाहता हूँ कि तुम्हारा कल भी सुखी रहे और आज भी तुम ही उसे मौत के मुझ से निकाल सकती हो और मुझे यकीन है वो तुमारी बात कभी नहीं टालेगा तुम जैसा पती पाकर पूजा की पूजा सफल हो गई मैंने सावन से कहा दिल की आग बुझा सावन ने कहा चुप के से जल जा मैंने बादल से कहा दिल की आग बुझा बादल ने कहा पागल है तु क्या मैंने सावन से कहा दिल की आग बुझा सावन ने कहा चुप के से जल जा मैंने बादल से कहा दिल की आग बुझा बादल ने कहा पागल है तू क्या सावन के बसकी बात नहीं बादल के बसका काम नहीं इस रोग की कोई दवा नहीं इस दर्द का कोई नाम नहीं मैंने जाम से कहा मुझको जलने से बचा तो जाम ने कहा ले ये आपी जाओ मैंने सावन से कहा दिल की आग बुझा सावन ने कहा चुतू के से जल जाओ मैंने सावन ने कहा दिल के बात नहीं मैंने सावन ने कहा दो जाओ मुझको पीने का शोक नहीं ये दिल की लगी बुझानी है आखों में कितने आंसु है सागर में कितना पानी है मैंने सागर से कहा मेरी प्यास बुझा सागर ने कहा दोब के मर जाओ मैंने सावन से कहा दिल की आग बुझा सावन ने कहा चुप के से चल जाओ जिस रोज ये मेरा दिल टूटा उस रोज बड़ी बरसात हुई बरसों मैं उस हर जाई से एक दिन जो मेरी मुलकात हुई मैंने उस से भी कहा मेरी क्या है खता तो उस ने कहा तुने प्यार किया मैंने सावन से कहा दिल की आग बुझा सावन ने कहा चुप के से जल जा मैंने बादल से कहा दिल की आग बुझा बादल ने कहा पागल है तुने. कि यह क्या हालत बना रखी तुम्हें कि यह हालत मैंने नहीं हुजाने बनाई है मेरी कि छोड़के चली गई मुझे इतना भी नहीं सोचा कि मैं उससे कितना प्यार करता हूं प्यार करने वाले आंसु बहाते नहीं आंसु पीते हैं रोते नहीं मुस्कुराते हैं उनकी यादों का नशा इतना गहरा होता है कि शराब की जरूरत नहीं पड़ती सच तो यह है कि तुमने पूजा से प्यार नहीं किया सिर्फ उसे पाने की कोशिश की है और जब तुम उसे नहीं पास सकी तो तुम्हारा दिल तूट गया क्योंकि तुम उसे नहीं अपने आप तुम से प्यार करती थे और तुम्हें दुख हो रहा है कि उसकी शादे तुम से किसी और से हो गई वह बहुत खुश है और उसकी खुशे तुमसे देखी नहीं जा रही यह जूट है यह जूट है तो सच क्या है सच सच तो यह है पुजा कि मैंने तुम्हें और सिर्फ तुम्हें प्यार किया है आज भी तुमसे प्यार करता हूं और हमेशा करता रहूंगा अगर यह सच है तो उसकी खुशी में खुश रहो उसे मुस्कुराता देखकर मुस्कुराओ उसकी याद में मरने की बज़ाए जिंदा रहला सीखो और अगर तुम पुझा से सच्छा प्यार करते हो तो तोड़ दो ये बोतल छोड़ दो ये शराब और अगर तुम यह नहीं कर सकते हैं तो फिर अपने मुझे कभी पुझा का नाम नहीं लेड़ा मत कहना कि तुम उसे प्यार करते हो मत कहना अगर नहीं हाँ प्रताप स्विजर लेंड से वही 200 क्रोड रुपे वाली पार्टी का फोन आया था वो लोग यही चाहते हैं कि हम ही वह बीदर सभाले तो आप ही चलिए इमामाजी मैं तो जाओंगा यह बेटा लेकिन तुम्हारा जाना भी बहुत जुरूरी तो एक काम केजिए अगले महने का प्रोग्राम बना दीजिए अगले महने नहीं तुम कल जाओगे कल तुम स्विजर लेंड जाओगे लेकिन मा शरम नहीं आती शादी को 11 महने हो गया है अभी तक तुम लोग हरी मुन नहीं गया है सर्फ मेरा पल्लू पकड़कर घुमत रहो लेकिन मा आपको छोड़कर फिर मा एक क्या मुसिबत है देखो तिकर्स आगे है तुम लोग दोनों कल जा रहे हो बस हुआ मैं मा जा रहे तुम लोग हुआ नहीं चैस एफ horiz ligand ourselves हाँ हाँ हुँ हुँ रहते हैं हम खोई खोई गुम्सुम क्योंके आँखों में तुम हो आँखों में तुम हो आँखों में तुम सीने में धिल धक धक धुम धुम सीने में धिल धक धक धुम धुम क्योंके आँखों में तुम हो आँखों में तुम आँखों में तुम हो आँखों में तुम कर दो कर दो पहले ये नींद गई फिर ये करार ना जाने क्या जाएगा अब की बार मुख पे सजा लिया मैने ये प्यार बस हो गए मेरे सोना सिंगार कजरा ना गजरा ना कुम कुम क्योंकि आँखों में तुम हो आँखों में तुम सीने में दिल धक धक धुम धुम क्योंकि आँखों में तुम हो आँखों में तुम क्योंकि आँखों में तुम खामुश है हम दोनों मगर करने लगी बाते ये नजर तुमने कुछ ऐसे देखा इधर फिर क्या हुआ नहीं मुझको खबर बस होश मेरे हो गए तुम क्योंके आँखों में तुम हो आँखों में तुम सीने में दिल धक धक धुम धुम क्योंके आँखों में तुम हो आँखों में तुम रहते हैं हम खोई खोई गुम सुन क्योंके आँखों में तुम हो आँखों में तुम आखो में तुम हो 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 आखो में तुम कर दिया कितनी सफाज से कातिल को उसी की बातों में फसा दिया और ऐसा फसा की खुद ही मानिया कि वो कातिल है दादा जी आप ओट लवनी सप्राइस दादा जी जले वेटा इसकी क्या जरू हो थी आज तुने ऐसा केस जीता है इचे से या बड़े बड़े वकिलों ने लेने की इंबत ने की आपार आदा जी चल वेटाब चल घर चले चले पूजा पूजा इन फोलों के असली हकतार तुम हो मेरी सारी स पलता मेरा नाम सिर्फ तुम्हारी वज़े से हैं तुम जहां भी हो खुश रहो सुखी रहो और दुनिया की तमाम खुश्यां इन फूलों की तरह हमेशा तुम्हारी कद्बों में रहें कि अमने ने चांप तो अजय दो में परेश जाने के लिए गाड़ी के लिए काहा था कि यह रही कि और वह गाड़ी तुम योग जाओ आप पर यहां का काम क्वार्टम करते ही तुम्हें वह मिलता हूं यहां अब है जड़नी चले हुजा हुए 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 याद है आज कौन सी तारिक है? शे अक्तोबर और कल साथ अक्तोबर हमारी शादी की पहली साल गए तो याद है तुम्हें? ये तारिक मैं कैसे भूल सकता? कल क्या करेंगे हम लोग? कल हम लोग अपनी शादी की सालगेरा बहुत धुन धाम से मनाएंगे नाचेंगे, गाएंगे, एक दूसरे के प्यार में समाझ आएंगे। यह क्या हो रहा है? पूचा, काड़ी के प्रेक्स काम नहीं कर रहा है! ओ मैं गॉड़, अब क्या करेंगे? यह क्या हो रहा है? रुचा, रुचाप! मैं झाल हुँए रहा है, भी मैं थांगे! रुचा! आच्छ! जहुख से प्राइब गच्याओ कारी से तप नहीνए फीलीस, ऑज कुजा कारी से फ्राइब थौचाहो तप नहीं, फुदेगगे तुम दोनों कुदेंगे तुमने कुझ जा पुजा पुजा नहीं, तुमने कुझजा पुजा नहीं! े Toni!!! हुट हुट हुट! 霍다??? 霍다!!! अऑड़ रीह घुछ जो वुरू है actII झाल प्रेदा ¿ बिद्द कया जब आगथ ? प्रेदा प्रेदा प्रेंग प्रेंट प्रेंग बजग बजगेंग कनो लिए बजभी कुछ नहीं होगा, पुजा, पुजा, लगता मैं नहीं बचूगा, तुम्हें कुछ नहीं होगा, मैं हूँ ना, पुजा, मेरी बात सुना, पुजा, ये खबर, मा, आतक नहीं पांशनी चाहिए, वह ये खबर बंदाश्ट नहीं कर पाईगी, वह बर जाएगी, पुजा, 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 हेलप, पुजा, हेल्प, हेल्प, कि प्रकाव कि पहुत धुमधाम से मनाएंगे अपनी शादी की पहली साल गिराव कि नाचेंगे गाएंगे और एक दूसरे के प्यार में समा जाएंगे कि देरे श्रकों बेटी तो होना था वो हो ही कि अब रोने से क्या फाई मेरी सिंदगी में तो अब रोना ही रोना है मामाची कि समझता हूं बेटी लेकिन अभी तो राने दीद का भी सामना करना है कि समझ में नहीं या था कि उन्तक ये ख़बर कैसे बचाओं नहीं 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 मां को कुछ भी नहीं बताना है यह कैसे हो सकता है मां को कुछ भी पताना लागना चाहिए है यहां उनकी अंतिम इच्छह थे लेश्री इतने बड़ी पात हम कप तक चुपा कर मिल ओ मां की अंतिम सांस तक ठीक है बेटी, तुम जसा चाहो, वैसे होगा तुमारे और मेरे सिवाए, किसी को यह पता नहीं चलेगा, कि परताब अभी इस दुनिया में नहीं है मैं सब इंतुजाम कर दूगा, कि परताब का नाम, पुलिस के रिकॉर्ड में, और डच सेटिर्केट पर, ना हो मैं सेटिर्केट परताब कर दूगा, कि परताब का नहीं है झाल परताब कर रिक रिक। कर दोगे ए, कि परताब को कर दो नहीं है शुड़ब में दुड़ गूरी मेंयों झाले, टो जहीर देका प्रणाब मापस आगे तुम लोग तो दो महने के लिए गया थे दस तिन में बापस आगे प्रताप कहा है प्रताप प्रताप कुछ काम से लंडन गए है और मुझे स्विच्जरलेंड से मामा जी के साथ भेज दिया यह क्या हुआ क्या हुआ एक्सिडेंट एक्सिडेंट मेरा मतलब है फिसल गई थी जियादा चोड़ तो नहीं आए नहीं मामूल इसी अजी पागल लड़का है उसे हनिमून के लिए बेजा था या बिजनस करने के लिए और बिजनस के लिए जाना था तो तुम्हें साथ लेकर जा सकता था का ठाहरा है लंडन में फोन लगो मैं बात करूंगी वो तो अब लंडन से निकल चुके होंगे कह रहे थे कई जगा जाना है शायद कावी वक्त लग जाए पुजा ए पुजा क्या बात है तुम खोई-खोई सी कुछ मुझा इसी लग रही हो हां नहीं क्यों प्रताब ने परिशान तो ने किया नहीं नहीं मा ऐसा कुछ नहीं ठीक है तुम जाओ आराम करो जी जाओ मेरी आपों में आसु है मगर मेरो नहीं सकती मुझे की आंक ये कैसे मुझे की आंक ये कैसे बारिश हो नहीं सकती मैं चुपके चुपके जला करती हूँ छुपा कर आसु हसा करती हूँ मैं चुपके चुपके जला करती हूँ मुझे मालूम है अब मैं मुझे मालूम है अब मैं कभी खुश हो नहीं सकती मेरी आखों में आसु है मगर मैं रो नहीं सकती ना राते अपनी न दिन अपने है हाजारों तोटे उए सपने है हाजारों तोटे उए सपने है मेरी पलकों में नींदे है मेरी पलकों में नींदे है मगर मैं सो नहीं सकती मेरी आखों में आसु है मगर मैं रो नहीं सकती मुझे की आख ये कैसे के वारिश हो नहीं सकती मेरी पलकों में सकती मेरी आसे छिन राफों में सकती मदा रे छोना नहीं सकती झाल कर दो हाई पूजा कैसी हो तुम अच्छी हो और तुम पहले तो ठीक नहीं था लेकिन तुम्हारी डांट सुनने के बाद अब बिल्कुल सुदर गया हूं पूजा तुमने मुझे बचा लिया वरना शराब की आदत में मुझे बरबाद ही कर दिया था खर मेरी छोड़ो उपने बारे में सुना तुम्हारे पती कैसे है अचे हैं खुश है तुम्हारे जैसी पत्नी पाकर कौन खुश नी होगा तुम्हारी वशाधी की पहली साल गिरह चलो देर सही-स-ही तुम्हें आज बधाय दिये देता हूं विश्य वेरी हैपी फिर्स वेडिंग अनिवरसरी और मनी मोर तो कॉम थेंक यू अब चलू जल्दी जाना है बाई बाई पुजा पुजा मैं देख रही हूँ जब से तुम वापस आई हो खोई-खोई से रहती हो भूग भी कम हो गई तुमारी क्या बात है नहीं तो ऐसी कोई बात नहीं है अच्छा उसका कोई फोन नहीं आया जे कल रात कोई उनका फोन आया था आप आराम कर रही थी इसलिए आपको जगाया नहीं मैंने कितनी बार कहा है कि जब भी उसका फोन आये मुझे जगा दिया करो खैर कोई बात नहीं क्या कह रहा था वो आपका हाल पूछ रहे थे वो ठीक तो है ना जी हाँ क्यों के दिनों से अजीब अजीब सपने आ रहे हैं कब तक लोटेगा कह रहे थे कि समय लगेगा सारा काम पूरा करके आना चाहते हैं फिर से दुभारा न जाना पड़े मुझे नहीं लगता कि वो सच कह रहा है क्यों क्योंकि अगले हफ्ते दुर्गापुजा है और दुर्गापुजा के समय वो हमेशा यहां रहता है क्यों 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 झाल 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 आगया तू? ज़ी हुआ मा अच्छी मुझे मालूम था तू आएगा जा मा को प्रणाम करें यहा नहीं था? कैसे मुझ रही हुए थी ना हस्ते थी ना ठीक तरह से खाना काते थी अब देखो कैसे खिल रही है अब मैं आ क्या हुआ देखना सब कुछ ठीक हो तुम कौन हो मैं कौन मैं तुम्हारा पती प्रताब मेरे पती? नहीं, तुम मेरे पती नहीं हो अरे, ये तुम्हें क्या हो गया? मैं तुम्हारा पती हो उस एक्सिडन में मैं बच कया था नहीं, ये नहीं हो सकता मैंने अपनी आखों के सामने तुम्हारी गाड़ी को जलते और टुक्रे-टुक्रे होते देखा है। तुमने ठीक देखा है। लेकिन जिसे वो बचाना चाहता है, उससे कोई नहीं मार सकता। लेकिन, लेकिन तुम बचे कैसे? हमारी गाड़ी के एक्सिडेंट के बाद, जब तुम मदद मागने के लिए बाहर निकली थी, तब मैं किसी तरह गाड़ी से बाहर निकल के आया। उसी वक्त एक धमाका हुआ, और मैं बेहोश हो गया। और जब मुझे होश आया, तो मैंने अपने आपके एक हॉस्पिन लुपाया। पता लगा कुछ लोग मुझे उठा कर ले गये थे। और मैं कई दिलों तक बेहोश पड़ा रहा। पूजा, तुम्हारी प्यार की शक्ती ही मुझे मौद के मुँसे निकाल लाई। कुछ उले की शक्ती ही शक्ती है eg हॉस्फ जब कि भी जब तर रहा। तुम्हारी जब को से मुझे लेगी शक्ती ही जीमा तो अब स्पटबता की शक्ती है अब topics noon तुमम्हारी मुझे गtımने के合। प्र agreement शक्ती है मुझे थीआ है तुम प्रदाब नहीं हो बोलो कौन हो तुम अरे पुझा यह तुम्हें क्या हो गया मैं तुम्हारा प्रताब हूँ नहीं प्रताब की पीट पर कोई मस्ता कोई दाग नहीं था कौन हो तुम बोलो कौन हो तुम अरे क्या फरक पड़ता है कि मैं प्रताप हूँ या रंजीत तुम किसी को तो ये बता सकती नहीं कि प्रताप मर गया है और मैं रंजीत हूँ क्योंकि ये सुनते ही वो बुड़िया मर जाएगी तुम चाहते क्या हूँ अपनी शक्ल का फायदा उठाना चाहता हूँ प्रताप से अपनी शक्ल मिलती है अरे आखिर क्यों न मिले मैं प्रताप के बाप की नाजायस आउलाद हूँ नाजायस आउलाद इस करोड़ों की जैदाद में पचास लाग तो मुझे भी मिलना चाहिए ठीक है मिल जाएंगे मगर इतना याद रखना मैं जो कुछ भी कर रही हूँ मा के लिए कर रही हूँ अगर उन्हें कोई भी ठेस पहुँची तो मैं तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ूँगी मा को यही पता लगना चाहिए कि हम दोनों बहुत सुखी पति-पत्नी है और दूसरी बात यह कि मैं यहां सोऊंगी और तुम वहां उस कमरे में जहां बोलोगी सो जाओगा जो कहोगी करूगा अपने को तो अपने पचास लाग से मतलब है पती की एक्टिंग करते करते तुम्हें पत्मी बनाने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा संदरी जो रंजी सहो कैसी कटी पहली रात हम तब मामना फिट हो गया ना बस जरा सी कड़बड हो गई पूजा ने मुझे पहचान लिया क्या अरे बेवकूफ उलू गदे मैं तुम्हें वह सारी वीडियो फिल्म जिसलिए दिखाई थी कि तुपताप की हर बात हर आदा तो अच्छीता से सीख ले और तुए कि पहली रात ही चित होगे अरे बॉस अब तुम्ही सोचो जरा इतनी सेकसी लड़की अगर अपनी बाहे फैलाए मेरे सीने से चिपके तो मैं कीर्थन करता किन तुपखड़ा तो गया न सब सतनास कर दिया तूजा अगर तुझे परताब मान लेती न सारी दौरत उठी में होती बिकार ही परेशान हो रहे हो पेले सब कुछ फिट कर दिया है वो सब के सामने मुझे दधाब पना कर ही रखेगी और उसके लिए मुझे पुरे पचा पचास लाख रुपे का नुक्सान हो रहा है, बीस क्रोड का, मैंने तुम से उसकी गाड़ी के ब्रेक इसलिए निक्रवाई थे, ताकि वह वहां दोनों मर जाए, और तुम यहां प्रताब बनकर आ जाओगे, नारी मा मरी, और यह सारी दौलत हमारी, लेकिन, लेकिन, लेकिन आप दोबारा कोई गल्ती मत करना है, पूजा, जा जा, जुप जा, जा, नमस्ते मामा जी, नमस्ते बेटी, पूजा बेटी तो, यहां कैसे, मामा जी, एक मुसिबत आ गई है, क्या है बेटी, कल सिंदू रुचसर्व में, अचानक एक आदमी आ गया, जिसकी शकल यहां तक कि रानी मा भी उसे अपना बेटा मानती है, क्या कह रही हो तुम, कुछ पता चला, वो कौन है, वो कह रहा था, उसका नाम रंजीत है, रंजीत, मामा जी, अब मैं क्या करूँ, सांभल कर रहना बेटी, जब दीदी ने उसे प्रता मानी लिया है, तो तुमें भी बेटी, मिलकुछ स्वीकर मत करो, मैं जो, सब संभाल लूगा, ठीक है मामा जी, अब मैं चलती हूँ, होशन हो बेटी, कर्सकी कर्स कर? कुछिया इस्टरफ ओर्फ ओर्फ झाल और उस तरफ लगाज़ा दाइनिंग के लिए यहां इस तरफ एक और उस तरफ एक और उस तरफ एक और यहां इस तरफ एक और यहां आज प्रताप का जनम दिन है ना बड़ी दुनदाम से मनाएंगे अब पुजा एक गाना गाएगे क्या मा यह कै छोटा बच्चा है जो हैपी बद्ध गाना गाएंगे अरे मैंने कब कहा कि तुम हैपी बद्ध गाना गाओ जो गाना तुम्हें सबसे पसंद है वोही गाना गाओ ऐसे महान, अ कर तुम है जो कर किना गई जल अरे भर कर पस्वारी के क inputs भाल्ये हैût हर एक मुस्कुराहट मुस्कान नहीं होती नफरत हो या मुहबद आसान नहीं होती आसु खुशी के अंके होती है एक जैसे इन आसुओं की कोई पहचान नहीं होती हाँ हर एक मुस्कुराहट मुस्कान नहीं होती नफरत हो या मुहबद आसान नहीं होती हर बात है वही पर मतलब बदल बहे हैं दिल डगमगा गया था पर हम समल गए हैं एसे भी आते हैं दिन जीते हैं लोग लेकिन होता है और सब कुछ पर जान नहीं होती हाँ हर एक मुस्कुराहत मुस्कान नहीं होती नफरत हो या मुहबद आसान नहीं होती हाँ हाँ होते हैं इस जहां में चेहरे भी एक जैसे भूंगट भी एक जैसे सहरे भी एक जैसे सब जानती है नजरें पहचानती है नजरें अपनी पराई सूरत अंजान नहीं होती हाँ हर एक मुस्कुराहत मुस्कान नहीं होती नफरत हो या मुहबत आसान नहीं होती क्या चीज है ये धेर की हो जाएं जब अकेला रहता है साथ इसके यादों का एक मिला दुनिया भी छूट जाएं हर आसे तूट जाएं महफिल कभी दिल की वीरान नहीं होती आसू खुशी के अंके होती है एक जैसे इन आसूं की कोई पहचान नहीं होती हां हर एक मुस्कुराहत मुस्कान नहीं होती नफरत हो या मुहबत आसान नहीं होती तूम तूम अन्द कैसे है पती डूब्लीकेट हो सकता है तो चाबी डूब्लीकेट नहीं हो सकती क्या नुख चाहते क्या हो तुमने मेरा दिया होऊफ केक तो मुझस से निकाल कर फेक दिया लेकर अब तूम उज़े से ने तुम्हारा मतलब थेरे बोल थेरे वटन तेरी सास जाग जाएगी अगर तुने मुझे चुआ तो इसकी सारी कोलिया तेरे सीने के पार हो जाएगी तो मुझे गोली नहीं बा सकती क्यूंकि गोली की आवाज सुनते ही बुढिया यहां आजाएगी और तुमसे पूछेगी पूजा ये तुमने क्या किया तो क्या जवाब दोगी है और अस्याज सुनते ही बुढिया मर जाएगी माजी का क्या होगा मैं बाद में सोचूंगी लेकिन अब तू मारा जाएगा आएगी आएगी आआगी आएगी ये उे किव हलो हलो प्रेम पुझा तुम है प्रेम मैं तुमसे मिलना चाहती हूं क्या बात है पुझा सब ठीक तो है न कब मिल सकते हो जब तुम चाहो आज आजाओ ठीक है मैं अभी आती हूँ प्रणाम मा हैपी बद्दे मा प्रताफ का है सो रहे हैं लंडन से आने के बाद प्रताफ कुछ बदल सा गया है क्यों आप ऐसा क्यों सूछती है मा देख रही हूं देर तक सोता है शराब पिता है ऐसा तुप पहले कभी नहीं करता था वैसे शादी के बाद आदमी थोड़ा बहुत तो बदली जाता है और फिर कल रात पार्टी में दोस्तों के साथ भी गए होंगे मैं आपके लिए बहुत अच्छी खबर लाया हूं मैंने आपकी ब्लड रिपोर्ट एसीजी रिपोर्ट खूब गोर से देखी है आपकी सिहत पहले से अच्छी हो गई है और यह सब हमारी दौाओं का चमतकार है यह आपकी दौाओं का चमतकार नहीं है डॉक्टर साब यह तो पूजा की सेवा का चमतकार है बिलकुल ठीक कहा आपने पूजा की सेवा है और हमारी दमाएं साथ-साथ चलते रही तो एक दिना बिलकुल ठीक हो जाएंगी यानि आप यह नहीं मरेंगी मेरा मतलब है कि अप डरने की कोई बात नहीं है डॉक्टर साब नहीं ऐसी बात नहीं है किसी किसम की लापरवाई नहीं होनी चाहिए जी अच्छा रानी मा मैं चलूँ डॉक्टर साब आप शेहर जा रहे हैं मैं भी आपके साथ चलती हूँ वहां मुझे थोड़ा काम है कम आन वेलकम चलती हो मां जा अच्छा बुड़िया तो बनने का नाम ही नहीं लेती है जी तो करता इसका गला दबा कर खतम कर डालू प्रताथ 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 ए प्रताथ हाँ मा आज तारी कौन सी है पहला नॉवंबर क्यों कोई खास बात है मा नहीं कोई खास बात नहीं ऐसे ही पूछा था मा मैं जरा बाहर जा रहो एक जरूरी काम आ गया है अच्छा जा आज तो यूव देख प्रताथ आज तुम नहीं पहनुँगा आज तुम्हा बिल्कुल नहीं पहनुगी प्रताथ आज मेरा जनम दिन है यह मुझे नहीं मालूम लेकिन मेरा जनम दिन मनाना तु कभी नहीं बूलता मुझे जनम देने वाली का जनम दिन क्या मैं भूल सकता हूं मा इस तरह से कोई जनम दिन मनता है क्या पागल मा कितनी अच्छी लग रही मा मेरी मा मा प्राइबर के लगाएबर के जनम दो धिन मेरा माशना बज़ा झालूम होते हैं इस जहां में चेहरे भी एक जैसे भूंगट भी एक जैसे सहरे भी एक जैसे अगर मेरा परताफ नहीं है तो यह कोण है अरे वह बुढ़िया मरने का नामी ने लेती है और वो शाला डॉक्टर कहता उसकी सेहत पहले से ज्यादे अच्छी होगी है अब अपने से यह नाटक वाटक नहीं होता है आखलो यसी बाते मत करो शोब करों कि दॉनरत वोकर में न उसके लिए मेहनित करनी पड़ती है दिमाग खर्ट करना पड़ता है जिससे ताम भी मर जाए और लाठी भी न तूटे इसके अलावा में और कुछ नहीं जानती पूजा ये सारी बाते तुम्हें मुझे बहुत पहले बता देनी चाहिए थी खेर वो जो कोई भी है मैं उसका पता लगाता हूं और तुम अपना ख्याल लखना रानी मा को संभालना एक मिनिट के लिए भी उने अकेला मत छोड़ना कि काम हो गया हमा काम हो गया मां घूमने जा रहे थी चलो मैं खुमा के लाता हूं पुजा कभी भी किसी भी वक्त मेरी जरूवत पड़े तो मुझे फोन कर देना और टेक क्या हूं थेंक्यू वेरी मच प्रेंड चलों और बाई प्राधा जी मा क्या कर रही है माजी को तो प्रताप साब घुमाने ले गया है किस तरफ उस तरफ प्रताप हा मा तुम्हें याद है यूरोप जाने से पहले तुमने मुझसे वादा किया था कौन सा वादा मा किस पहाड़ी पर तुम शिवजी का एक मंदिर बनाओगे बिलकुल याद है मा और मैंने आर्केटेक्स से बात भी कर ली थी वो मुझे दो तीन डिजाइन बना के देगा उस पेसे आप एक पसंद कर लीजेगा मा आपको दिया वादा मैं कभी भूल सकता हूँ क्या ये जूट है ये जूट नहीं सच है मा मैंने मामा जी के सामने आर्केटेक्स से बात किये वो लीजे मामा जी आर उनसे आप पूछ लीजे मैंने आपने बेटे से कभी कोई मंदिर बनवाने की बात ही नहीं की तुम तता आप नहीं हूँ बताओ तुम कौन हूँ जब आपने पहचानी लिया है तुम्हें बता ही देता हूँ मेरा नाम रंजीत है आपके पती की नाजाए जौलाद क्या आप बख्वास कर रहा है तुम्हें बख्वास नहीं कर रहा है जीदी मिल्कुल सच बोल रहा है जीदाजी शादी से पहले अक्से मुनी बाय के कोठे पर जाय करते थे उनी की नाजाए जौलाद है यह रंजीत अरे मा मर गई मैं रास्ते में आगी चोरी चकारी करके पेट चला थे एक दिन पहुद बाबू के यहां चोरी करने गया और पकला है युट्चा सब कोली मत बारिये सब सोच अब तो मार भी पड़ेगी और बड़े घर की हवा भी खानी पड़ेगी लेकिन लेकिन वहां तो सीनी उल्टा हो गया उन्होंने मेरा थोबड़ा देखा और बोला अमारा नाम क्या है? सब, रंजीत सब रंजीत? हाजी मौलाल, ये तो तेरी लिए 20 क्रोड का बेरेट चेक है 20 क्रोड का बेरेट चेक? कुछ बोला सब तुमें लेकाम करेगा? उसके लिए तुमें दो लाक रुपए मिलेंगे दो लाक रुपए के लिए तुम मैं कुछ भी कर सकता हूँ साब कुछ मेरा प्रताब मौल, मेरा प्रताब कहा है? मेरा प्रताब कहा है? मेरा प्रताब कहा है? रानिमा आपका प्रताबाब इस दुन्या में नहीं है सोचा तो था कि गाड़ी का ब्रेक फेल करके दोनों को मार ड़ा लेकिन पूजा बजब और प्रताब की मरने की ख़बर सुनके आपका कहीं हाट फेलना हो जाए इसलिए पूजा सुहागन के रूप में वापस आई है और फिर बॉस ने इस दो नंबरी माल को असली प्रताब बना कर आपके यहाँ फिट कर दिया बॉस आपने तो कहा था कि इनका दिल बहुत कमजोर है बेटे की मरने की ख़बर सुनते ही मर जाएगी लेकिन यह तो बड़ी पत्थर दिल निकली हराम से बैटके हमारी कहानी सुन देंगे इन्हें समझाइए ना पेटा तो मर गया है अब यह भी मर जाए चिंता मत कर दिदी हम पर इतना अत्रचार तो मत कीजिए अपने हम बर जाए प्लीज दिदी हम पर किरपा कीजिए प्लीज मौन मुझे माल मेधात तो इतना बड़ा कमीना है दिदी यह हरामी तो हमसे भी बड़ा कमीना है मैं तो हाथ जोड़के आपको मरने की प्रातना कर रहा हूँ लेकिन यह इस हरामी ने तो आपको नीचे गिरा कर मारने का प्लान किया है क्यों रंजीत मैं ठीक हो राओं येस बस अपना काम शुरू कर ही देता हूं कमीन! जाहतों! आलो अलो इंस्पेक्टर साब मेरा नाम का ताब बर्मन है मैंने ही आपको फोन किया था मेरी पत्ती ने मेरे मा का और मेरे मामा का खून कर दिया और मुझे भी मानने की कोशिश की है मैंने उस अंदर बंद करके रखा आईए इंस्पेक्टर साब इंस्पेक्टर साब इस शेयतान ने मा का खून कर दिया मैडम खून किसने किसका किया है ये तो अदालत ही बताएगी बैनर जी अरस्ट जाओ इंस्पेक्टर साब पच्छान मरो, मैं इस तरफ दिखता हूँ चलो आओ मेरा नाम रंजीत है, आपके पती परमेश्वर की नाजाएज आउलाद, मा मर गई और मैं रास्ते पे आ गया, चोरी चकारी करके पेट भरता था, बुड़िया बहुत चलाएज दिखता हूँ मरते मरते भी मेरी भासिक अंतजार पर, लेकिन अब भासी पे चड़ेगी पूजा, और इस सारी जायदात का मालिक बनेगा, रंजीत यार ओनल, लगता है श्रीमती पूजा देवी, फिल्में बहुत देखती हैं, इनका कहना है कि इनका पती मिस्टर प्रताप, विदेश में, कार एक्टी देंग में मारा गया, और यह हिंदुस्तान में किसी को खबारी नहीं हुई, कुछ दिनों बाद हू भा हू उसी शकल का एक आत्मी वापस आ गया, और किसी को पता नहीं चला कि वो असली प्रताप नहीं, नकली है, यार ओनर, एक अंधी मा भी अपने बेटे की खुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च् का इचान पाईं, और मजए की बात तो ये है मिलورड कि वो ही नकली प्रताप, इतने दिनों तक पूझा देवी के साथ, इन्हीं के बेटरूं में सोता रहा और इन्हें पता नहीं लगा, और पता लगा तो कब, किस अलत में, ये वो ही जाने हैं, और और और, सच तो ये है म और उनर के शिर्मती पूजा एक बहुती चालाग और बच्चलन ओरत है और ये आदर्श बहु बनने का नाटक कर रही है एक दिन जब रानी मा ने पूजा देवी को इनके प्रेमी के साथ पकड़ लिया तो इन्हों ने रानी मा का खुण कर दिया यौर उनर मैनीजर और इनका पती जब रानी मा को बचाने के लिए आए तो इन्हों ने मैनीजर का भी खुण कर दिया और अपने पती पर गातिलाना हमला किया यौर उनर ये सब साबित करने के लिए मैं आपके सामने कुछ गवाँ पेश करना चाहता हूँ इजाजत है यौर उनर मेरा पहला कवाह है रानी मा का ड्राइवर राम सिंग जब रानी मा और मोहन बाबू का खुन हुआ तब तुम कहां थे हजूर मैं पाड़ी के पास ही था तुम्हां क्या कर रहे थे जी जी वहां हां बोलो क्या कर रहे थे तुम्हां जी वहां मैं पुजा मेम साहब के यार को लेकर गया था पूजामेम साफ का यार, क्वान है तूशि smiling में नियुक्त वहु कि व१्त हाऊं बटाओ वो ऊंग बोलो जी वो वाकिल साथ क्रंसितों कि कि रूद यक्धिन के साथ कह सकते हो की यह वकील ससाभ यजो भी पूजा देवी की यार है जी यह इन दुनों का शाधी से पहले का ही टांका है और और ऑडर के मां तो तुम बताव रहे थे के पूजा देवी के कहने के मुताबिक तुम वखील साब को पाड़ी पे ले गए जी साब ले गया था फिर क्या हुआ फिर फिर क्या वकिल साब ने मुझे सहों का पत्ता दिया और कहा जाओ फिर मैं वापस आने लगा ये जूट बोल रहा है जाब सरासर बक्वास कर रहा है ये जो भी बोल रहा है इसे बोलने दीजिए जूट और सच का फैसला करने से पहले आपको बोलने का पूरा मौका दिया हुआ है फिर सब गडबड हो गई कैसी कडबड हजूर मैंने देखा के रानी मा पहाडी के तरफ आ रही है अगा बड़ी हसी आरी क्या बात है कि क्या हुआ माहा रही है तुम जो अब कुल्टा कि शर्म नहीं आते तुझे पराय मट के साथ कुई उचड़े उरा रही है तु मेरे हंदान की ना कर दे तुम्हें जाने वो कौन सी मनहुस घर थी जो तुझे मैं इस घर की बहु बनागर लाई थी आने तो पताब को मैं उसे सब कुछ बता दूंगी और तु दे देखना बहुत तेरा क्या हाल करता है तु देखना उसके आने तक तु जिन्दा नहीं रहेगी मैं यह सब देखकर घबरा गया हजूर और फिर दोड़कर सहाब और मैनेजर साब को ख़बर कर दी अगर मेरे फाजिल दोस्त कुछ पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं थांक यू मिस्टी गुप्ता हां तो राम सिंग बोलो तुम्हारी शादी हो गई जी नहीं तुम शराब पीते हो नहीं नहीं जी नहीं जुआ मटका वगेरा खेलते हो नहीं नहीं सरकार तो कोठो पर गाना सुनने जरू जाते होगे नहीं नहीं सरकार मैं कभी नहीं गया क्या मतलब तुम्हारे अंदर कोई बुरी आदत नहीं है नहीं सरकार मुझे कोई बुरी आदत नहीं अरे फिर उन 30,000 रुप्यों का तुम क्या करोगे जी हां वही 30,000 जो तुमें जुट तो या कभाही देने वाला जाने या फिर पैसे देने वाला जाने मैं तो सिर्फ इतना जाने की कोशिश कर रहा था कि इतने बड़े काम के लिए जहां करोडों की जाइदात का सवाल है कहीं इस गरीब को कम पैसे तो नहीं मिले मिस्टर प्रेम आप ऐसे सवाल नहीं कर सकतें I'm sorry your honor खैर राम सिंग जो हो गया उसे भूल जाओ अब आगे से ऐसे कामों के लिए दबा के पैसे लेना जी अच्छा ओडर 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 ठीक है राम सिंग अब तुम जा सकते थांकिजी सर्व नमस्ते मेरे काबिल वकील साहब को अगर कानून की मदद करने में कोई राज नहों यहर ऑनर नियुज तो मैं इससे कुछ सवाल कर सकता हूं मिजर प्रेम आपको मजबूर नहीं किया जा सकता अगर आपको राज ना हो नो यहर ऑनर मुझे कोई राज नहीं है मैं जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा थैंक्यू मिस्टर प्रेम क्या ये सच है कि आप और पूजा देवी एक दूसरे को उनकी शादी के पहले से जानते हैं जी हां जानते हैं आप दोनों में अच्छी दोस्ती थी जी अखसर मिलते भी होंगे खायर जाने दीजीये शादी के बाद भी मिले कुछ दो या तीन बार अचानक मुलाकात हो गए थी और मैंने ये नहीं पोछा कितनी बार मिले थे जी मिले थे वारदात के दिन भी मैं पूजा जी को खर पहँंचाने गया था नहीं, नहीं, मैंने यह नहीं पूछा कि आप क्या करने गए थे, खेर, मेरा आखरी सवाल, क्या आप और पूजा देवी, शादी से पहले एक दूसरे को प्यार करते थे, हाँ मैं पूजा से प्यार करता था, आज भी करता हूं, और हमेशा करता रहूंगा, लेकिन प्यार करन मिलोड मेरा अगला कभा है सब इंस्पेक्टर मिश्टर मुखर जी इंस्पेक्टर मुखर जी आपको खून होने की खबर किस ने दी प्रताब बाबूने क्या का उन्होंने उन्होंने कहा या पर दो खून हो गए फ़रंच ले आई ये उसके बाद आप वहां पहुंचे और र हुआ था और तब मैंने पूजा देवी को अरेस्ट कर लिया हूं कि देट्स और यह विटनेश इंस्पेक्टर मुखर जी जब आप मौकाई वारदात पर पहुंचे तो क्या आपने वो घाटी देखी जहां से रानिमा को फैका गया था जी हां वहां आपको उनकी लाश मिली थी जी नहीं हो सकता है लाश नदी में बह गयी हो लेकिन वीलचेर और वीडियो कैमरा मिला थ पर्ताब बर्मन सहाब ने निकाल लिया हो मुमकिन है सांक यू इंस्पेक्टर Your Honor मेरे अगले गवा है Mr. Pratap Burman मैं जो कुछ काऊंगा सच काऊंगा सच के सिवा कुछ नहीं काऊंगा आपका नाम प्रताब बर्मन आप पुजा देवी के पती है नहीं, ये मेरा पती नहीं है जच सहब ये आदमी मेरा पती नहीं है नहीं इसका नाम प्रताब है ये रंजीत है ये ठीक कह रही है जच सहब मैं इसका पती होना भी नहीं चाहता मैं भूल जाना चाहता हूँ कि इस खूनी के साथ कभी मेरी शादी गई थी जिस मा ने उसे इतने बड़े घर की बहुराणी बनाया उसने उसी का खून कर दिया मेरी मा का खून कर दिया मेरी मा का खून कर दिया डिलेक्स डिलेक्स मिस्टर प्रताब सभालिए अपने आपको अदालत आपके साथ पूरा इंसाफ करेगी सभालिए अच्छा ये बताइए जब रानी मा का खून हुआ आप कहा थे? आनन महल में अपने मैनेजर के साथ बिसनेस की बाते करा था आपको कैसे पता चला के ते हैं पूजा देवी के रानी मा खून कर दिया? ट्रैवर राम सिंग दोडता है सही अच्छा तव मेरे पास है उसने बताए कि पूजा और रानी मा में कुछ जबा चल रहा है ना ना फुज़ा ना ना फुज़ा ना फुज़ा ना फुज़ा ना अचल थे तुन्हें रानी को माँ डला मैं तुन्हें जिन्दा नहीं चोड़ा तू भीजा अपनी रानी बेहन के पास और उसके बाद मैंने पूजा को आनन महल के कमरे में बंद कर दिया और पुलिस को फोन कर दिया निस्टर प्रताप आपके शादी कब हुई थी जी पिछले साल साथ अक्टोबर को शादी के कितने दिनों बाद आप हनीमून पे गए थे जी यही कोई 11 मेरे के बाद थे इतनी देर क्यों लोग तो शादी करते फौरण चली जाते मैंने जब भी जाने की बात की पूजा टाल तालती रही कोई खास वज़े तब मेरी समझ में नहीं आया था पर अब मैं समझ क्या हूं कि जा समझ गए आशिक तो यहां था विदेश में क्या करते हैं पूजा देवी कहती हैं कि आप जो गाड़ी चला रहे थे उसके ब्रेक फेल हो गए गाड़ी खाई में गिर गई और आप मर गए वकील साहब अगर हमारी गाड़ी का एक्सिडेंट होता तो हम दोनों मरते हैं यानि एक्सिडेंट हुआ ही नहीं को खाई में गिरते हो देखा था और अगले दिन वहां के अकबारों में उसकी फोटो भी छबी थी और उसमें ये लिखा था कि गाड़ी चलाने वाला एक हिंदुस तानी था जिसका नाम रंजीत था अब ये मुझे रंजीत बनाकर ये साबित करने पर तुली है कि मैं प्र आज से पहले भी इस अदालत में लाखों लोग गीता पर हाथ रखकर सच बोलने की कसम खा चुके हैं आप भी उनी मेंसे एक हैं लेकिन मेरा अनुबब ये है कि सच बोलने की कसम खाने वाले अक्सर जूट बोला करते हैं आपका क्या ख्याल है बोलते होंगे लेकिन मैं सिर्फ सच बोलूँगा तो चलिए एक आसान से सवाल का सच्चा जवाब दे दीजिए आपका असली नाम क्या है असली नाम से आपका मतलब क्या मेरे दो नाम है क्या मैं नकली हूँ अरे आप बेकार में नाराज क्यों हो रहे ह कब कहा कि आप नखली है तो फिर आपका असली नाम से मतलब क्या है मतलब यह है कि अक्सर लोगों के दो नाम होते हैं एक घर का नाम होता है जैसे विकी सैंडी बंटी वगेरा लेकिन उनका एक असली नाम भी होता है होता है यह नहीं होता होगा ठीक उसी तरह आपका असली न जी नहीं मुझे क्या अतराज हो सकता है यानि विचे बर्मन आपके पिता थे जी उनकी मुझे थी क्या अजी मैंने पूछा क्या आपके पिता जी मुझे रखते थे जी हां मुझे रखते थे तो इतनी देर तक क्या सोच रहे थे बच्पन में देखा था याद कर रहा था याद रखिएगा कहीं ऐसा नहों कि आप अपने बाप का नाम भी भूल जाएं खैर छोड़िये अच्छा ये बताई आप बच्पन में कहां पड़े थे फिर आप पूछेगे मैं कौन से कॉलेज में पड़ा था बी ए कौन से डिविशन में पास किया था कौन से सब्जेक में कितने नंबर मिले थे Ahab मैं यहां अपनी मा के खून का इंसाफ मांगने आओ कोई नौटरी मांगने नहीं आ है और वकील साब अपने महबुबा को बचाने के लिए ये साबित करने पर तुल है कि मैंने अपनी अपनी मा का खून कियो करूंगा प्रताब बर्मन वहां दूसरी दुनिया में पहुंचा यह च्या वकील साहब वकिल्सार्म processors मुझे बात मैं हूँ प्रताब बर्मन प्रताब बर्मन नहीं बलके प्रताब के कातिल रंजीत हो यह जूट है यह सच है 6 अक्टूबर कुन की गाड़ी का ब्रेक फेल करके तुमने उसे और पूजा दोनों को माट डालने की कोशिश की यह सरा सर जूट है और अब उसके हमशकल होने का फ इजद्दार आदमी हूँ मेरा नाम प्रताब बर्मन है और यह रहा मेरा पासपोर्ट जिसमें हिंदुस्तान से बाहर जाने की और आने की सही तारिक लिख हुई है इमिग्रेशन की मोहर भी लगई है अगर मैं मर गया होता तो वापस कैसे आता मेरे पास तो मेरे जिन्दा होले का सबूत है पर क्या वकील साब के पास कोई ऐसा सबूत है जिससे यह साबित हो सके की प्रताब बर्मन मर चुका है अगर है तो उससे अदालत में पेश करें उसके बाद ही मुझे कातिल या बहरूप्या ठेरा है मिस्टर प्रेम कपूर अदालत ये जानना चाहेगी कि आपके पास प्रताब की मौत का कोई सबूत है भी या नहीं जी नहीं एक आदमी की गाड़ी का एक्सिडेंट होता है तैकिकात होती है पोस्ट मॉटम रिपोर्ट होती है टेट सर्टिफिकेट बनता है इन में से कोई भी चीज है आपके पास जी नहीं है और अनौर मिस्टर प्रेम कपूर अदालत में आना हो तो अपना केस ठीक से तयार करके आया कीजिए आदरवाइस डोंट वेस्ट माइटाइम जज साहब मेरी आप से एक ही प्रात्रा है इस केस का फैसला जो भी करना हो जर्ण जल्दी कर दीजे मांत तो मेरी मरी है वकील साहब की नहीं यह तो कोई ना कोई नाटक करते ही रहेंगे अगली बीस तारीक को इस केस का फैसला कर दिया जाएगा दकोर्ट इस एजन वकील साहब आप सोचते होंगे कि प्रताप के मर जाने के बाद उसके पासपोर्ट में वापस आने की महर कैसे लगी बड़ी आसान सी बात है जब प्रताप मरा तो मुहलाल ने उसके पासपोर्ट की जगा मेरा पासपोर्ट रग दिया और मैं प्रताप के पासपोर्ट में हिंदुस्तान वापस आ गया याने रंजीत मर गया और प्रताप जिन्दा है और हां एक बाद याद रहें तुम मुझसे कभी नहीं जीचें क्योंकि तुम सच के गुलाम हों और मैं जूट का बाद श्याएं किया सुच रहें मुझसे प्रेम कितने दुख की बात है इंस्पेक्टर साब कभी कभी सच को जानने के बावजूद हम जैसे लोग कुछ भी नहीं कर पाते हैं क्योंकि उस सच का हमारे पास कोई सबूत नहीं होता सच लाचार खड़ा देखते रहता है और जूट जूट नकली सबूत बनाकर जाकर सच की कुर्सी पर बैठ जाता है और आज तो हर जगह यहीं हो रहा है जूट का बोल बाला है और सच का मूझ काला है मिसस पूजा बदमन आपके वखिल साब नज़र नहीं आ रहे हैं अगर आपको अपनी सफाई में कुछ कहना है या कोई सुबूत देना है तो आप दे सकती है जच साहब मैं आपके सामने ये स्विकार कर चुकी हूँ कि मोहनलाल का खोन मैंने किया है जब मैं एक अपराद म जूट का सहरा तो वो लेते हैं जो अपराद करके कानून से बचना चाहते हैं अपना इलजाम दूसरों पर डालने के लिए नौकरों को पैसे देकर जूटी गवाई दिलवाते हैं जैसे रंजीत ने किया है मैंने किसी नौकर को पैसे ने दिये कोई जूटी गवाई ने द मेरे पती के मरने का कोई सबूत नहीं है लेकिन क्या हर वो बात जिसका सबूत नहीं होता जूट होती है अगर मैं ये साबित नहीं कर सकती कि भगवान है तो क्या आपकी अदालत ये फैसला सुना देगे कि भगवान नहीं है एक्स्क्यूज मी यॉर आनर तेर से आने की माफी चाहता हूँ यॉर आनर जब मुझे खबर मिली के रानी माफ जिन्दा हैं तो मैंने इन्हें अदालत में लाना बहुत जरूरी समझा पुलिस वालों को इनकी लाश इसलिए नहीं मिली क्योंकि ये नदी में बह गई थी। कुछ गावालों ने इने देख लिया और बचा लिया पतकिस्मती से इनके बोलने की शक्ती चली गई है लेकिन ये अपने कानों से अच्छी तरह सुन सकती हैं और हमारे हर सवाल का इशारों में जवाब भी दे सकती हैं और इसलिए और आनर इसकेस पर रोशनी डालने के ल में गिरा दिया था क्या वह इस वक्त इस अदालत में मौजूद है कि और से देखे रानेवा कि क्या पिशारा करके ये बता सकती हैं कि वह शक्स कौन है वो जो वहाँ वाइट सूट में वेठा हुआ है लेकिन माजी वो तो आपका बेटा प्रताप है मिस्टर पताप मैं अकेले में बात करने की इजाज़ता हूं इजाज़त है थैंक्यू सर्व रानिमा ने अभी अभी अपने बयान में इस शक्स को खूनी ठहराया है मुझे डर है कहीं ये भागने की कोशिश न करे इसलिए अदालत से मेरी दर्ख्वास्त है कि इन्हें इंस्पेक्टर मुखर जी की निगरानी में बेजा जाए रिक्वेस्ट ग्रांटेड इंस्पेक्टर मुखर जी आप इन लोगों के साथ जाए आए आप लोग यहां बैट कर बात कीजिए मैं बाहर बेट करता हूं थैंक्यू वेरी मच बैठों आप क्या है यह रोनर मैं सावरस से कुछ सवार नहीं सर अब आप कोई सवार ने करें मेरी मा बज गई है अब मुझे और कुछ नहीं चाहिए भगवान का लाग लाग शुक्र है कि मेरी मा जिन्दा है मा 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 तू आगे बोल कॉले तू बोल कॉले तू आप भी देखे जट साब नकली को असली और जूट को सच मैं नहीं वकील साब बना रहा है यह क्या तमाशा है मिस्टर प्रेम यह अदालत है कोई नाटक कंपनी का स्टेज नहीं यह रोनर इस अदालत में सेक्ड़ों बार जूट का सहरा लेकर सच को छुपाया गया है हाँ आज मैंने भी छूट का सहरा लिया है लेकिन सच को छुपाने के लिए नहीं बलके सच को सामने लाने के लिए और यह रहा सच यह रोनर मुझे पूरा यकीन था कि रानी मा को जिन्दा देखने के बाद रंजीत अपने वकील साहब के साथ अकेले में कुछ बात करना चाहेगा और इसलिए इंस्पेक्टर मुखर जी उन्हें एक ऐसे कमरे में लेकर गए थे जहां हमने पहले से एक वीडियो कैमरा चुपा कर रखा था वहाँ इन दोनों के बीच में क्या बाते हुई यह आप खुद देख लीजिए पात क्या है यह रानीमा नहीं है क्या पक्वास कर रहे हो यह रानीमा नहीं है क्योंकि मैंने उसका गला दबा कर उसे मार ढाला था और उसके बाद मैंने उसे खाई में फेग दिया था तो फिर पूजा ने पूजा ने कुछ नहीं किया पूजा को पता था कि मैं उसका पती नहीं रंजीत हूँ। उसने हमें रानी मा को फेकते हुए देख लिया और कोली चलाल लगे। तब मैंने महललाल को आगे कर दिया और वो मर गया। कोई अपनी जगा से नहीं हिलेगा। वरना मैंसे कोली मार दूँगा। चलो मेरे साथ। नहीं। अए तुम्हें चांद से मार डालूगा। तुम मेरा कुछ नहीं कर सकते। क्योंकि मेरे मरते ही ये सारे लोग तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करते हैं। इंठाव इंठाव आ, पिल्श वह इंठाव गग अगा, प्यूज़, प्यूच़, प्यूब ही ओधी कि जू़ लाँ लाँ लाँ, इसे जूब कि यूप लाँ लाँ, भाँ! खबरदार उजा तुम तुम्हारा खेल कट मुवा रंजीद चलो मंगल के शूब है यह दादा जी देखिए कौना है अरे फुझा बेटी आओ आओ शास्त्री जी आप भी यही है अब बताएए आपकी जोत्र शुद्या क्या कहती है अभी साथ शूब महुर्थ है और एक हप्ते के अंदर तुम दोनों का विभाय योग है नाए शास्त्री आज मैं आपकी बात नहीं मानूगा क्यों दादा जी क्योंकि मैं एक हफ्ता और इंतजार नहीं कर सकता आज ही तुम दोनों की शादी होगी योग ग्रेट डादा जी तुम दोनों सुखी है कहे ना कहे इस जुबा से बात होटों पे रुकती नहीं फर्क पड़ता है क्या हां से ना से ये नजर्यों ही जुकती नहीं साफ जाहिर है दोनों तरफ से ये मुहाबत तो छुपती नहीं साफ जाहिर है दोनों तरफ से ये मुहाबत तो छुपती नहीं लालाला, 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 हम कहें ना कहें इस जुबा से, बात होटों पे रुकती नहीं फर्क पढ़ता है क्या हासे ना से, ये नजर यो ही छुपती नहीं साफ जाहिर है दोनों तरफ से, ये मुहबत तो छुपती नहीं